वेलकम टू यू आल एट माई यूट्यूब चैनल स्टडी टाइम वितस के हेलो दिस इस सोनाली कुमारी और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप AMT01 के प्रोजेक्ट प्रोपोजल को किस तरीके से प्रिपेर करेंगे इस वीडियो के अंदर हम एक सेंपल भी देखने वाले हैं कि प्रोजेक्ट प्रोपोजल का और यह जो प्रोपोजल है यह एप्र énormément है तो आप इसको अपने प्रोजेक्ट के तौर पे भी कर सकते हैं इसके उपर काम एक और चीज के पिछले वीडियो में हमने planning से लेकर के project submission के बीच के सभी steps को अच्छे से explain किया है तो आप उस वीडियो को देख लीजे ताकि जब आप project बनाना सुरू करें तो आपको कोई confusion ना हो और वो वीडियो आपको मिल जाएगा हमारे channel के playlist section में तो आप playlist section में जाकर कि उस वीडियो को देख सकते हैं तो चलिए सुरू करते हैं आज का वीडियो how to prepare project proposal in amt01 तो इस वीडियो को like करना ना भूलें अपने friends के साथ जरूर वीडियो को share करें और अगर आप अभी तक हमारे channel पर नए हैं तो channel को subscribe कर लिजे साथ ही साथ hit कीजे bell का icon ताकि आपको हमारे वीडियो के regarding सारे notifications on time मिलते रहें सबसे पहले आपको project proposal बनाते वक्त अपना नाम, enrollment number और study center का code लिखना होता है इसके बाद आपको topic लिखना होता है तो यह जो हम आपको project proposal बता रहे हैं वो आपके type 2 का है और type 2 जो है वो है developing and trying out a new teaching strategy तो इस पर ही based होने वाला है इस topic पे based है हमारा यह project तो इस project की तरफ आगे बढ़ते हैं अब और यह है project proposal जिसमें सबसे पहले आप title डालते हो title हमने उपर लिखा है developing and trying out a new teaching strategy इसके बाद आप project proposal लिखोगे और वहाँ पर aim बताओगे aim precise यहाँ पर आपको देना है सिर्फ aim को state करना है project proposal के अंदर जैसे हमारा जो aim है वो है introducing the concept of addition, subtraction and counting through playway method हम यहाँ पर playway method के through addition, subtraction and counting का जो concept है उसे अपने learners को introduce कर रहे है एक और चीज कि यह जो project है वो दो group के साथ किया गया है एक group को हमने addition और subtraction teach किया दूसरे group को counting teach किया क्योंकि आपको पता है कि आपके पास 60 hours का time है जिसमें से 10 hours तो आपने planning में ही लगा दी और 50 hours जो आपका बचा है उस पे आपको project में काम करना है और वहाँ पर 50 hours में आप किसी को भी counting, addition और subtraction तीनों चीजे नहीं सिखा सकते हो इसलिए हम यहाँ पर दो groups के साथ काम किया इस project के अंदर तो आपको यह सारी बाते इसके अंदर लिखनी होंगी आगे जब आप इस proposal को पढ़ेंगे तो सारी बाते आप समझ जाएंगे प्रोजेक्ट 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 का जो रिपोर्ट है उसे प्रिपेर करने के लिए आप A4 size की seat का यूज कर सकते हैं अपने प्रोजेक्ट को simple रखिए लेकिन उसे beautifully present कीजिए देखिए आप इस project proposal को जब आप देखेंगे तो आपको idea मिल जाएगा कि किस तरीके से आपको अपने लिए पूरे project को plan करना है तो aim लिख लिए आपने इसके बाद आपको अपना plan बनाना पड़ता है plan बताना पड़ता है project proposal के अंदर तो हमने लिखा plan of project की हमारा जो overall plan है वो क्या होगा और यहाँ पर आप इस चीज़ को बहुत ही असानी से पढ़ सकते हो आपको पता है हमने aim में जैसे के बता दिया है कि हम तीन चीज़ों पर काम करने वाल है addition, subtraction और counting तो counting को समझाने के लिए counting को introduce करने के लिए हमारा क्या plan है उसको हमने अलग से यहाँ पर लिख दिया for understanding the concept of counting अब counting को समझाने के लिए जो हमारा strategy है वो strategy आपके सामने है पर पेहा पर लिख दिया फिर concept of addition and subtraction जो addition और subtraction का concept है उसको हम यहाँ पर समझा रहे हैं आपको पता है कि आपके पास five blocks होते हैं जिसे आप पढ़ते हैं अब उन five blocks के अंदर बहुत सारी strategies हैं जिनके थूरू learning and teaching हो सकती है mathematics की तो थोड़ा सा आपको content वहाँ से भी use करना है कि आपने जो चीज पढ़ा उसे अपने project में किस तरीके से modify करके implement किया तो यहाँ पर addition और subtraction के concept के लिए ELPS का जो method है उसको हमने यहाँ पर present किया है अब addition के लिए आपको यहाँ पर अलग से एकना है कि addition के लिए किस तरीके से आपने काम किया addition के methods आप यहाँ पर बताएंगे कि यहाँ पर आप subtraction के लिए जो आपने methods यूज किये हैं वो बताएंगे प्रोजेक्ट प्रपोजल के अंदर आपको सभी activities के बारे में नहीं बताना है कि आपने कौन-कौन सी जैसे कि हमारे पास complimentary addition है तो complimentary addition सिखाने के लिए आपने किस टेकनिक का यूज किया किस तरीके से आपने playway method में इसको डाला तो यह सारी चीज़े आप यहाँ पर नहीं लिखेंगे वो सारी बाते हम लिखेंगे project report के अंदर यह हमारा सिर्फ proposal है इसके बाद project proposal के अंदर ही आपको यह बताना होता है कि आप किस-किस व्यक्ति के साथ यहाँ पर काम कर रहे है निकि people I work with वो लोग जिनके साथ हमने काम किया तो आपके पास दो ग्रूप है इस project के अंदर तो ग्रूप 1 में कौ इस ग्रूप क्या है वो किस class से बिलॉंग करते हैं और कैसी society में रहते हैं इस बारे में भी अगर आप बताते हो तो इससे यह पता लगता है कि आपने इस project के उपर कितना काम किया है यह देखिए हमने जैसे जो ग्रूप 1 लिया है उसके अंदर 4-6 year के एज ग्रूप के student है और बिलॉंग करते हैं अर्बन सोसाइटी से फिर आप कुछ teachers के साथ भी काम करेंगे उनके experience के थुरू अपने project को implement करने की कोशिस करेंगे तो आप उन teachers के बारे में थोड़ा सा लिखेंगे जैसे कि हमने आपर दो primary school teachers के साथ काम किया जो mathematics teach करते हैं Mrs. Manjubist और Mrs. Rekhapal फिर Mrs. Jaya Malik है जो principal है बालकरिस्ट पब्लिक स्कूल की और ये जो school है वो एक English medium based school है तो आप ये सारी बाते भी लिखेंगे क्योंकि आप यहां पर एक project पर काम कर रहे हैं और project जो होता है वो fully defined होना चाहिए अपने आप में यहां पर आपका last stage आजाता है आपके project proposal का कि आप इस project को कहां पर conduct करने वाले हैं ये सारी चीज़ें आप कहां करने वाले हैं तो चुकि हमने ये जो project जिस student ने बनाया है उन्होंने कोविट के दौरान बनाया है तो उन्होंने हाँ पर reason बताया है कि वो इस project को अपने neighbor में करने वाले हैं अपने आसपास करने वाले हैं क्योंकि pandemic coronavirus के दौरान सभी schools बंद थे कोई school working नहीं था आप चाहें तो school के थ्रू भी काम कर सकते हैं अगर कोई school आपको इजाजत दे कि आप उनकी student के साथ इस project को करें तो आप कर सकते हैं otherwise आप अपने आसपास में रहने वाले कुछ बच्चों के साथ मिलकर के भी उस project पर काम कर सकते हो और वो दोनों जो यह जो बच्चे हैं वो किस school से बिलोंग करते हैं इस चीज़ के बारे में भी आपको यहाँ पर थोड़ा सा idea देना पड़ता है अपने project proposal के अंदर ताकि जो आपके course counselor है वो आपके project को काफी अ और अभी तो आम दिन है जैसे coronavirus चल रहा है जिसके कारण आपके study centers हैं वो काम नहीं कर रहे हैं तो इस कारण से आप अपनी study coordinator को proposal और form A समिट नहीं कर सकते हो आपको यह दोनों चीज़ें अपने पास ही रखना होगा जैसे ही यह स्तिती खत्म हो जाएगी और students जो है study center जान करने के बाद form A की एक copy और proposal की एक copy अपने study coordinator को हाँ पर submit कर देंगे और इसके बाद अपने project पे काम करना शुरू कर देंगे तो यहाँ पर आज के वीडियो में आपने project proposal के बारे में देखा कि project proposal आपको किस तरीके से बनाना है आप इस project को भी बना सकते हो इसमें थोड़ी इसी modification करके बना सकते हो जैसे हमने आप addition, subtraction और counting लेकर के काम किया है आप multiplication, division के साथ काम कर सकते हैं आप fraction को किस तरीके से teach करना है इस पर काम कर सकते हैं student की problem solving की जो capacity है जो उनकी ability है उसको किस तरीके से boost किया जाए दूसरे methods के थुरू आप उस पर भी एक project prepare कर सकते हो तो project prepare करने के लिए बनाने के लिए बहुत सारे scope हैं तो आप उन पर भी काम कर सकते हैं तो यह तो था आज का वीडियो जहां पर आपने project proposal के बारे में देखा कि आपको proposal किस तरीके से बनाना है एक sample के थूप यह वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताएं ता अब तक ले स्टे ट्यून जय हिंद जय भारत